तो अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो प्लीज कंसिडर सब्सक्राइब इंड आज की वीडियो में हम सीखने जा रहे है तो अगर पर इसका प्रेंड वीडियो हम लोग बना दिया है जिसो आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी और आज की वीडियो में हम इसका पार्ट टू देखने जा रहे हैं पर पार्ट टू चालो होने से पहले में आपको बता दिना चाहता हूँ माटिल्ड एक कैरेक्टर है जो थोड़ी दुखी है और उनको एक इन्वीटेशन आता है जो पार्टी में जाना होता है पार्टी के कपड़े नहीं थे तो कपड़े 400 फ्रैंक से उनने खरीदे तो सही पर ज्वैलरी उनको उनकी दोस्त के पास से बोरो करना पड़ा था पार् पे उनने फोड किये थे उसके अंदर उनने चेक किया इन फोड ऑफ अंके कपडों में चेक किया इन दब के पोकेट में चेक किया एवर एक जगा पर उनने चेक किया but they could not find it but वो मिला नहीं नेकलेस I am sure you still had it on when you left the hall फ्रून ने पूछा की तुम्हें याद है कि hall छोडने से पहले तुमारे मतलब तुमारे गले में वो necklace था, yes I touch it in the hall at the ministry और उनने का हाँ मुझे याद है कि जब मैं hall में थी ना तो मैंने मेरे necklace को touch भी किया था, but if you had lost it in the street, we would have heard it fall, पर अगर street में ही अगर तुमने गुमा दिया है, वो that's probably it, हाँ साइद से वो गाड़ी के अंदर ही छुट गे, did you take his number तो तुमने वो गाड़ी वाले का number लिया था क्या, no I did not take it, okay they stayed at each other, अभी एक दूसरे के सामने देख रहा है, stunned, stump मतलब एक दफ स्टब्द हो गए थे, at last loisail put his clothes again और loisail नहीं क्या किया, उनके कपड़े वापिस पहने, I am going back मैं जा रहा हूँ, he said, over the whole route we walk, जो route पे हम लोग चले थे, वहाँ पर मैं जा रहा हूँ, check करने के लिए साइद मिल जाए, and see if I can find it, और देखते हैं कि अगर हमें मिल जाता है, he left, फिर वो चला गए, she remained in her ball dress, ball dress मतलब party dress, all night वही dress उनने पहना था, her mind blank पर, उनका mind बिल्कुल खाली था, क्योंकि अभी 10 से ना गया था, her husband returned at about 7 o'clock, 7 बज़े वो जब वापस आ है, he had found nothing, उनको कुछ भी नहीं मिला था, he went to the police, police के पास गया, to the newspaper to offer a reward, newspaper में भी उन्होंने अड़र्टाइज दी, जिसमें reward भी offer किया, to the cab companies, जो cab companies थी, उनको भी उन्होंने contact किया, everywhere the tiniest glimmer of the hope led, tiniest glimmer मतलब जहाँ पर भी आशा की कीरन मिल रही थी, वहाँ पर उन्होंने try किया, पर उनको कहीं पर भी नहीं मिला, she waited all day, पूरा दिन रहा देखा, in despair at this frightful disaster, यह बहुत बड़ा मुसिबत उनके जीवन में आ गया था, और पूरा दिन उन्होंने रहा देखा, loisil returned in the evening, अभी loisil जो था, वो साम को return आया, hello, hello मतलब खाली, ठीक है, and pale, pale figure मतलब जो dull figure हो थी, वो हो गया था, he had found nothing, उनको कुछ भी नहीं मिला था, you must write to your friend, और उनने का, तुमारे दोस्त को तुम्हें यह लिख के भेजो, he said, tell her, you have broken the claps of the necklace, and that you are having it mended, उनको ऐसा बोलना है, कि तुमारे जो necklace जो तुमने बेजा था, वो थोड़ा सा तूट गया है, और उसको repairing करने के लिए, तुमने डाला है, it will give us time to look for, to look some more, okay, तो हमको थोड़ा बहुत time मिल जाएगा, हम लोग वो necklace जूंट पाएंगे, she wrote as he dictated, जैसा उनने dictate किया, वैसा उनने उनकी friend को लिख दिया, next at the end of one week, they had lost all hope, okay, एक हपता हो गया, अभी कोई भी आशा नहीं थी, and Loisal, who suddenly looked aged, declared, we must consider how to replace the jewel, okay, जो अभी थोड़ा aged लग रहा था, क्याकि चिंता की वज़े से जो brightness था, वो चला गया था, उसने कहा कि साइध हमको, जो necklace लिया था, उसको replace करना पड़ेगा, और दूसरा वाला खरित के देना पड़ेगा, and so they went from dwellers to dwellers, एक dwellers दुकान से, दूसरी dwellers के पास गए, looking for the necklace like other one, उसकी जैसा ही एक दूसरा necklace वो लग ढूंड रहे थे, consulting their memories, और वो अपनी memory में याद कर रहे थे, कैसा था, कैसा था, और वो ढूंड रहे थे, both sick with grief and anguish, दुखी भी थे, और चिंता में भी थे, और वो ढूंड रहे थे, in a shop, at the Pallias Royal, एक दुकान थी Pallias Royal, they found a string of diamond which seemed to be the exactly what they were looking for, बिल्कुल वैसा ही एक necklace मिल गया था, ठीक है, it was worth 40,000 francs, पर इसकी price की थी 40,000 francs, मतलब बहुत महिंगा था, they could have it for 36,000, discount के साथ उनको 36,000 में मिल रहा था, पर फिर भी वो बहुत महिंगा था, so they begged the dwellers not to sell it for 3 days, और उन्हे made an arrangement that he would take it back for 34,000 francs, if the other necklace was found before the end of the February, okay, और उन्हेंने decide कि 34,000 francs में तो हम लोग यह खरिद लेंगे, अगर वो नहीं मिला तो, Loisal had 18,000 francs, और अभी उनके पास था 18,000 francs, मतलब और 14,000, 16,000 बाकी थी, which is father left him, और वो भी उनके father जो थे, उन्हेंने fortune में, मतलब विरासत में उनको मिले थे, he would borrow the rest और उनको दुसरे पैसे बॉरो करने पड़ेंगे, and he did borrow, और उन्हेंने बॉरो भी किये, he gave notes, made ruinous agreement, dealt with every type of money lender, और एक प्रकार के पैसे, जो करजा देते हैं, उनके पास जाके, वादा करके, उन्हेंने पैसे एकटा किये, then he went to get the new necklace, और new necklace उन्हेंने खरीद लिया, and laid down on the dweller's counter, 36,000 franc, फिर फाइनली उन्हेंने, 36,000 franc में वो खरीदा, मतलब 18,000 उन्हें बॉरो किये, 18,000 उनके साथ थे, next, और उन्हेंने का, कि थोड़ा जल्दी देना था न, साथ मुझे भी काम आजाता, next, और उसके बाद जो लॉइसल थी, उनकी जो लाइब थी, वो गरीब ही में चालू हो गये, मतलब बहुत ही गरीब दिन आने लगे, बर सी प्लेड हर पार्ड हीरोइकली, पर उन्हेंने बहादूरी से, वो गरीबी में भी दिन निकाले, कैसे, और ये इतना बड़ा जो करजा हो गया था, वो पे करना था, सी वूड पे इट, और उसको पे करना पड़ था, थोड़ा भी तो करना पड़ेगा, दे डिस्मिस्ज देर मेड, इस दिये उन्होंने जो घर पे, जो अरत काम करने आती थी, नौकरानी उनको निकाल दिया, दे चेंज देर लॉजिंग, और वो जो अच्छे घर में रहते थे, वो भी चेंज करके, अभी छोटे घर में चले गए, दे रेंटेड अगरेट अंडर दे रूफ, और एकदम छोटा वाला घर, रूफ जो टाइव रहता है, जो पड़ी जैसा, उसमें वो जाके रहने लगे, नेक्स बड़ेपन, शी चेंट टू नो दो ड्रगरी of housework, गर के अंदर जो मजीरी करनी पड़ती है, जो काम करने पड़ते हैं, वो अभी उनको पता चले, the audious labor of the kitchen, और जो कंटाला करने वाला, जो kitchen काल काम है न, वो अभी उनको पता चला, शी वोज गशन का अभीजिस वोज खना पड़ता था, dirty lignions, भरके लेकर आती थी stopping at each landing to catch her breath और हर एक step चड़ते-चड़ते फिरो सांस लेती थी फिर दीरे-दीरे उपर आती थी and dressed like a commoner और ऐसे कपड़े पहनती जैसे कि बहुत ही गरीब, बहुत ही poor class की लड़की है she had no bargain at market market में bargain भी नहीं कर सकती quarrel at the face insult over every miserable shoe महाँ पर जो भी लोग quarrel करते थे उनके साथ अभी quarrel भी नहीं कर सकती थी कि परिस्तिती बहुत खराब हो गई थी each month they had to pay some loan हर महिना उनको कुछ ना कुछ installment देना पड़ता था renew others get more time और हर बार किसी ने किसी के साथ से renew करना पड़ता था और सब किसी के पास ज्यादा time मांगना पड़ता था वही problem life में उनके चलते रहते थे next her husband worked extra और उनके husband को भी extra काम करना पड़ा at every evening doing account of the tradesman अभी दूसरे जो व्यापारी थे उनके पास जाकि वो accounting करता था था कि extra पैसे मिल जाए and often late into the night और घर पी वो हमेंसा late आता था he sat copying a manuscript of at five soap a page और वहाँ पर एक manuscript लिया था जिसकी copy वो लिखने का काम करता था जहाँ पर उसको 5 पैसे भी मिल जाते थे and this life lasted 10 years और ऐसी life कितने साल तक चली 10 साल तक चली वो 18,000 फ्रांक पे करने लिए at the end of the 10 years they had paid off everything 10 साल के बाद उनका सारा करजा खतम हो गया even the interest और वो जो ब्याज भी था न वो सब उनका खतम हो गया पर याद रखिए 10 साल उनको लग गए थे next फिर क्या हुआ मैडम लॉइस से look old now अभी वो बहुत बुठी दीख रही थी often she brooded over the past और वो हमेशा वो past को देखती थी तो क्या होता था what would have happened if she had not lost that necklace और हमेशा वो सोचती रहती थी कि अगर मैंने वो necklace नहीं गुमाया होता तो मैरे 10 साल कितने अच्छे गए होते हैं how strange life is life कितनी strange है how fickle वो कितनी कमजोर है how little is needed for one to be ruined or safe और फिर उनने कहा कि कितनी छोटी चीज़ से life पूरी की पूरी बर्बाद हो जाती है या तो फिर बचाई जाती है next one Sunday she was walking in the champs Alice suddenly she saw Madam Froister जब champs Alice में जब चल रही थी तो Madam Froister को उनने देखा still young, still beautiful, still charming और वो अभी भी बहुत खुबसूरत दिख रही थी कौन? Madam Froister फिर क्या हुआ Madam Loissel felt emotional और वो जो थी थोड़ी emotional हो गई she should speak to her और उनने decide किया चलो अभी मैं जाके उनसे बात करती हूँ क्योंकि अभी तो सारा करजा भी खतम हो गया उनका भी necklace हमने दे दिया yes of course and now that she had paid she would tell her all why not? उनने सारा करजा खतम कर दिया तो अभी क्या हुआ था वो पूरी story तो उनको बतानी पड़ेगी so she went up to her इसलिए वो उनके पास गए और कहा good morning Jane the other astonish to be addressed so familiarly by this common woman did not recognize her और उनको ये आवज बहुत familiar तो लगी froister को पर उन्होंने उनको recognize नहीं किया पहचान है कि ये कौन है she stammered और फिर वो stammering हकुलाती हुए क्या बोली but madam I don't know you पर मैं आपको पहचानती नहीं you must have made a mistake सायद तुमसे कोई गलती हो गई है next I am Matilda Loissel how have you you have changed और वो करने लगे कि मात रिल्ला तुम इतनी change कैसे हो गई yes I have had some hard time वो उन्होंने कहां कि life में बहुत hard time आ गया था since I last saw you and many miseries last में जब तुम हम लोग मिले थे उसके बाद बहुत बहुत खराब परिष्टिती आ गई थी and all because of you और ये सारी चीजे तुम्हारी वज़े से हुई थी me how can that be मेरी वज़े से मैंने क्या किया था you remember that diamond necklace that you lent me to wear to the ministry party तो मैं याद है कि तुमने जो diamond necklace तुमने मुझे दिया था वो ministry party में पहनने के लिए yes well ये मुझे याद है well I lost it मैंने क्या क्या वो आपस लाके दिया था I brought you back another exactly like that और मैंने दुसरा वाला खरित के तुमारे लिए वो आपस ले कर आई थी and it has taken us 10 years to pay for it और उसके पैसे पे करने के लिए हम लोगों को 10 साल लग गए it wasn't easy for us और वो हमारे लिए आसान नहीं था we had very littered हमारे पास बहुत कम पैसे थे but at last it is over but 10 साल के बाद वो पैसा देना खतम हो गया and I am very glad अभी मैं थोड़ी खुश हूँ क्योंकि हमारा सारा करजा चला गया मैडम फ्रोइस्टर वो स्टन मैडम फ्रोइस्टर को भी आस्चरिय हो गया you say that you bought a diamond necklace to replace mine तुमने वो मेरा necklace replace करने के लिए diamond necklace खरीदा था yes you didn't notice then हाँ तुमने उस time notice नहीं किया था they were very similar वो एकडम similar दीख रहे थे and she smiled with proud and innocent pleasure और वो अभीमान के साथ और एकडम innocent pleasure के साथ वो हसने लगी मैडम फ्रोइस्टर डिपली मूड और मैडम फ्रोइस्टर जो थी न वो थोड़ी moved हो गए थोड़ी उनको आज से ले लगा took both her hands और उनके दोनों हाथ से उनको पकड़ा oh my poor Matilda और फिर उनने माटिल्दा को कहा mine was the imitation मेरा जो necklace था न वो नकली वाला था वो असली नहीं था नकली था it was worth 500 फ्रांक at the most और उसकी price सायद ज्यादा से ज्यादा 500 फ्रांक होगी उससे ज्यादा नहीं होगी और उसके सामने तुमने इतने सारे पैसे भी गवाए और तुमारे 10 साल तुमने गवाए यहाँ पर इस story खतम कर दिये dot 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 इसके आगे तुमें सोचना है कि क्या हुआ होगा तो में इमेजिन कर सकते हो कि लाइफ में इतना मतलब क्या बोलते है greediness जो होता है और jealousy जो होती है न वो नहीं होनी चाहिए जो लाइफ में जो कुछ होता है उससे satisfied हो ने तो ऐसे परिस्तिती कि तुम्हारे जीवन में आ सकते है तो I hope आपको ये lesson अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा अगर कुछ भी doubt है, question है lesson के related, words के related तो comment में लिख कर बेजे हम आपके जरूर से help करेंगे आज के लिए बस इतना ही thank you so much, bye bye